Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे पहाड़ी लाई की सब्जी, जिसका स्वाद बहुत ही लाजवाब होता है। हमने ताज़ा ताज़ा लाई को गार्डन से तोड़ लिया है और दो तीन बार धोने के बाद इसको पतला पतला हमने काट लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले एक कढ़ाई में तेल डालेंगे। दोस्तों, तेल गरम हो चुका है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच खड़ा धनिया, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, दो कटे हुए आलू, आधा चम्मच लाल मिर्चा पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार। अब इसमें डालेंगे हरी सब्जी और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको पाँच मिनट के लिए कवर कर लेंगे। दोस्तों, पहाड़ी लाई की सब्जी बहुत ही टेस्टी होती है और ये नॉर्मली पहाड़ी इलाकों में, कुमाऊं क्षेत्र में ही पाया जाता है। पाँच मिनट के बाद ये देखिए हमारी सब्जी आधी पक चुकी है। बस इसको तीन चार मिनट और कवर करके रख लेंगे। तीन चार मिनट के बाद ये देखिए दोस्तों, हमारी सब्जी बन के रेडी हो चुकी है और ये बहुत ही अच्छी दिख रही है। सो, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।